Hello everyone, आप देख रहे हैं VTAC, तो आज इस वीडियो में हम बात करने चाहरे हैं 5 एप्स के बारे में जो आपको इस्तमाल करनी चाहिए, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं अप्लिकेशन को इंस्तोल करने के बाद जैसे ही आप ओपन करेंगे, आपके लेफ्ट हैंड साइड एक ग्रीन बार बिलिंक करने लगेगा और जैसे ही आप उसे स्वाइब करेंगे, तो आप देखेंगे कि आपके पास काफी सारे एप्स जिए आपके फोन में इंस्टॉल है, जिन्हें आप किसी भी एप से दूसरी एप में जंप कर सकते हैं आपके पास यहां काफी सारे settings के option है जिनने आप customize कर सकते हैं, appearance setting है जिसमें आप animation speed और आपके scroll animation style को change कर सकते हैं दोस्तो इस application के मतलब से आप किसी भी एक application से दूसरी application में बड़े ही असानी से jump कर सकते हैं पस left and side swipe कीजिए, इस application में जाना है उसे tap कीजिए और उस application में आप आजाएंगे इसी के साथ साथ अगर माह लीजिए आपको कोई अपनी app, widget या फिर application इसमें add करनी है तो आप उपर दिखाएगए positive sign को press कीजिए और यहां उनमें से कोई भी चीज़ को add कर सकते है अप्लिकेशन काफी useful है उनके लिए जो अपने phone का balance बार बार चेक करते हैं इस application को install कीजिए और इसे swipe कर दीजिए जैसे आप इसे swipe करेंगे तो आपका phone का balance यहां refresh हो जाएगा और यहां से आप अपने phone में देख सकते हैं कि मैंने कौन सा data pack डलवाया है कौन सा call pack डलवाया है उसी के साथ साथ आप ये भी देख सकते हैं कि मैंने पिछले तीन दिनों में एक हफ़ते में या फिर दो हफ़ते में कितना internet खर्च किया है इस option की मदद से आप यहां इस arrow पर क्लिक कीजिए और आप एक हफ़ता दो हफ़ता अपने internet की usage को देख सकते हैं और साथ ही साथ जब आप अपने balance को refresh कर लेंगे मान लिजिए आपका balance घटा या बढ़ा है आप उसे refresh कर लीजिए और वो आपकी notification बार में भी दिख जाएगा तो अगर आपको पता लगाना है कि मेरे फोन में कितना balance है तो ussd code run करने के मज़ाए अपने notification बार को swipe कीजिए और वहां से आप अपना balance देख सकते हैं application को download करने के बाद उसे install कर दीजिए और install करने के बाद उसे enable कर दीजिए enable करने के बाद ये application करता क्या है मान लिजी आप internet accessible कोई भी एप चलाते हो for example मैं YouTube चलाता हूँ तो जैसे ही आप YouTube को चलाएंगे तो आप अपने notification बार को नीचे लाएंगे और जैसे ही आप उसे नीचे लाएंगे तो आप देखेंगे कि एक वहां notification होगा जो बताएगा कि आप अभी Wi-Fi का यूज़ कर रहे हैं और इस application ने अभी तक Wi-Fi का कितना यूज़ कर लिया है और जो अभी वो data आपका ले रहा है वो उसमें वो भी add कर देगा साथे साथ उसकी cache memory और उसका total size भी दिखाता है आप जाए तो किसी भी application को खोल लीजे जो internet का उसकरती है यह उसकी total memory दिखाएगा वो कितने size का उसका cache memory और वो सारा data जो अभी तक आपने उसे download कर दिया है वो कितने MB का है और वो जो अभी data आप कर रहे है वो भी इसमें जुडता जाएगा तो ऐसा गर कि आप देख सकते हैं कि मैंने इस application से कितना data download किया है और अगर आप इस application में जाएंगे और यहाँ data में swipe करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मैंने किस तारिक को किस तारिक को कितना data लिया है यह application काफी अच्छी wallpaper application है जैसे ही आप इसे tap करेंगे तो आप देखेंगे है एक live का section है और static का अगर आप live के section में जाएंगे तो यहाँ आप setting पर tap करेंगे तो इसके अंदर आप इसका date and time में बदल सकते हैं यानि कि आप वो time select कर सकते हैं कि इतने time से इतने time तक तुमें black night दिखानी है इतने time से इतने time तक तुमें noon दिखाना है और इतने time से इतने time तक तुमें morning दिखानी है ऐसा time आपने select किया है वो अपने background को उसी के हिसाब से change करेगा अगर आपने 3-4 बजे के बीच में उसे morning का है तो वो morning दिखाएगा वरना night दिखाएगा और noon दिखाएगा यहां काफी wide variety of wallpaper मिलता है जो आप select कर सकते उसके side में non live wallpaper भी है जिनने बस आप सिर्फ tap कीजिए और tap करने के बाद आप यहां set wallpaper के option को प्रेस कर दीजिए और प्रेस करते ही वो आपकी home screen पर लग जाएगा तो इस application को download करने के बाद इसे enable कर दीजिए और enable करने के बाद आप अपने status बाहर से इस application की मदद से battery indicator line को लगा सकते हैं यहां आप Wi-Fi strength या और इनी चैसी चीज़ों को चुन सकते हैं आप चाहे तो इसकी position को change कर सकते हैं इसकी density को बदल सकते हैं आप चाहे तो इस line का color change कर सकते हैं blue से आप चाहे तो green blue या कुछ भी कर सकते हैं इसके साथ साथ आप इसकी low light indicator चेंज कर सकते हैं highlight का color चेंज कर सकता अगर आपकी बैटरी हाई हो तो कई बार क्या होता कि जब आप games खेलते हैं तो आपको battery level चेक करने के लिए अपनी notification बार को बार बार नीचे लाके देखना पड़ता है पर इस app की मदद से आपको उस बस line को देखना है कि वो कितनी भरी है तो उससे आप अपनी battery percentage का पता लगा सकते हैं तो यह था आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए तो से लाइक कीचे शेयर कीचे और सब्सक्राइब कीचे हमारी चैनल को कि मैं आप के लिए ऐसी वीडियो देगर आता रहूंगा मिलते हैं अगले वीडियो में